अध्याय दो, वास्तविक संख्याएँ, REAL NUMBERS, परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ, रेशनल एंड इरेशनल नंबर्स। किसी कक्षा में सभी प्रकार की संख्याएँ सोचने के लिए कहे जाने पर छात्रों ने ये संख्याएँ बताईं। आठ, शून्य दशमलव एक पाँच, तीन बटे सात, एक, ऋण तीन, ऋण एक सौ आठ, ऋण शून्य दशमलव तीन सात, दस बटे नौ, एक सौ पाँच, बारह, शून्य, सत्रह बटे उन्नीस, ऋण सात दशमलव पाँच, दो सौ पाँच, बाईस बटे सात, ऋण पचपन, तीन दशमलव दो तीन दो तीन। क्या इनमें सभी प्रकार की संख्याएँ आ गई हैं? क्या आप कुछ और संख्याओं के उदाहरण दे सकते हैं? इन संख्याओं को गुणों के आधार पर बांटना हो तो कैसे बांटें? कौन से गुण लें? क्या इन्हें सम विषम संख्याओं में बांट सकते हैं? क्या इन्हें बांटने का कोई और तरीका हो सकता है? कितने अलग-अलग तरीकों से इन्हें बांट सकते हैं? प्राकृत से परिमेय तक, नेचुरल टू रेशनल। मनीषा और सलमा ने इन्हें एन यानी प्राकृत संख्या या नेचुरल नंबर, डब्ल्यू यानी पूर्ण संख्या या होल नंबर्स, जेड यानी पूर्णांक संख्या या इंटीजर्स और क्यू यानी परिमेय संख्या या रेशनल नंबर में इस तरीके से बांटा। एन बॉक्स आठ, एक सौ पाँच, बारह, दो सौ पाँच, एक। डब्ल्यू बॉक्स शून्य, आठ, एक सौ पाँच, बारह, दो सौ पाँच, एक। जेड बॉक्स शून्य, आठ, एक सौ पाँच, बारह, दो सौ पाँच, एक, ऋण एक सौ आठ, ऋण पचपन, ऋण तीन। क्यू बॉक्स शून्य, आठ, एक सौ पाँच, बारह, दो सौ पाँच, एक, ऋण तीन, ऋण एक सौ आठ, ऋण पचपन, बाईस बटे सात, तीन बटे सात, ऋण शून्य दशमलव तीन सात, तीन दशमलव दो तीन दो तीन, ऋण सात दशमलव पाँच, दस बटे नौ, सत्रह बटे उन्नीस, शून्य दशमलव एक पाँच। क्या कुछ ऐसी संख्याएँ हैं जो सभी डिब्बों में हैं? करके देखें। पहला, वे संख्याएँ लिखिए जो क्यू में हैं परंतु एन में नहीं। दूसरा, वे संख्याएँ लिखिए जो जेड में हैं परंतु एन में नहीं। तीसरा, वे संख्याएँ लिखिए जो डब्ल्यू में हैं परंतु एन में नहीं।
क्यू बॉक्स में सभी संख्याएँ आ जाएँगी। इन सबको P बटे क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। इसमें P तथा Q पूर्णांक संख्याएँ हैं तथा Q बराबर नहीं है शून्य, यानी P कोई भी पूर्णांक संख्या और Q शून्य को छोड़कर कोई भी पूर्णांक संख्या हो सकती है। ये सब परिमेय संख्याएँ हैं। रश्मि बोली कि प्राकृत संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ, पूर्णांक संख्याएँ भी परिमेय संख्याओं में आती हैं, क्योंकि इन्हें P बटा क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। क्या आप इससे सहमत हैं? रेशमा ने कुछ उदाहरण ऐसे दिए। आठ बराबर आठ बटे एक, ऋण तीन बराबर ऋण तीन बटे एक, शून्य बराबर शून्य बटे एक। क्या आप कोई ऐसी पूर्णांक संख्या ढूंढ सकते हैं जो इस तरह परिमेय संख्या के रूप में न लिखी जा सके? अतः हम कह सकते हैं कि प्राकृत संख्याओं का समूह पूर्णांकों में और पूर्णांक संख्याओं का समूह परिमेय संख्या में सम्मिलित है। प्राकृत संख्याएँ और पूर्णांक संख्याएँ एक नियम का पालन करती हैं। प्रत्येक संख्या पिछली अथवा अपने बाईं ओर की संख्या से एक अधिक और बाद की अथवा दाएँ वाली संख्या से एक कम है। अर्थात दो क्रमवार संख्याएँ आपस में एक इकाई की समान दूरी पर हैं। संख्या रेखा पूर्ण संख्याओं को संख्या रेखा पर दिखाने के लिए एक रेखा खींचकर उस पर समान दूरी पर कई चिन्ह लगाइए। किसी एक बिंदु को शून्य मान लें। समान दूरी पर दाईं ओर एक, दो, तीन इत्यादि संख्याएँ लिखें। पूर्णांक संख्याओं के लिए संख्या रेखा। पूर्णांक संख्याओं को संख्या रेखा पर दिखाने के लिए चित्र एक की संख्या रेखा पर बाईं ओर ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन इत्यादि लिखें, जैसा चित्र दो में दिया है। हम देख सकते हैं कि दाईं ओर एक आगे बढ़ने पर संख्या एक अधिक हो जाती है और बाईं ओर बढ़ने पर एक कम हो जाती है। करके देखें। पहला, संख्या रेखा पर दिखाएँ ऋण दो, धन तीन, धन चार। दूसरा, ऋण तीन से धन दो कितने आगे है? परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दर्शाना। क्या आप परिमेय संख्या p बटे क्यू को संख्या रेखा पर दर्शा सकते हैं? क्या आप एक बटे तीन, पाँच बटे तीन, आठ बटे तीन आदि को संख्या रेखा पर दिखा सकते हैं? रश्मि ने इनको संख्या रेखा पर ऐसे दर्शाया। चित्र तीन देखें।
शून्य, एक बटे तीन, दो बटे तीन, तीन बटे तीन, चार बटे तीन, पाँच बटे तीन, छः बटे तीन, सात बटे तीन, आठ बटे तीन, नौ बटे तीन। इसी प्रकार शून्य की बाईं ओर ऋण एक बटे तीन, ऋण दो बटे तीन, ऋण तीन बटे तीन, ऋण चार बटे तीन, ऋण पाँच बटे तीन, ऋण छः बटे तीन, ऋण सात बटे तीन, ऋण आठ बटे तीन, ऋण नौ बटे तीन। इसमें उसने प्रत्येक इकाई को तीन बराबर भागों में बांटा है और फिर संख्याओं को दर्शाया है। इसी तरह आप भी सात बटे तीन, ग्यारह बटे तीन, ऋण दो बटे तीन अंकित करें। सोचें एवं चर्चा करें। ऋण तीन बटे पाँच, दो बटे पाँच, आठ बटे पाँच, बारह बटे पाँच इत्यादि को संख्या रेखा पर दर्शाने के लिए क्या करना होगा?